सब्सक्राइब कीजिए math in seconds YouTube channel को और दबाइए इस नोटिफिकेशन बेल को और पाइए मैथ की शॉर्ट ट्रिक्स की जानकारी सबसे पहले आप तक।
Hello नमस्कार दोस्तों, मैं संध्या, आप देख रहे हैं हमारा चैनल mathinseconds. और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे क्वेश्चन जो मैथ के हैं, लेकिन आप मैथ की कोई भी ट्रिक उनमें लगा ही नहीं सकते। तो उन्हें करना कैसे दोस्तों, वो किस किस तरह के क्वेश्चन होंगे और आपको उन्हें फेस कैसे करना है वो आपको बताऊंगी। तो चलिए हमारे व्हाइट बोर्ड की तरफ। तो दोस्तों आज का हमने टॉपिक लिया है मिसलेनियस वाले जो आपके क्वेश्चंस होते हैं वो। अब दोस्तों इनमें क्या होता है कि ये क्वेश्चन जो होते हैं ये मैथमेटिकल ऑपरेशन से ज़्यादा आपकी जो मेंटल एबिलिटी होती है उन पे डिपेंड करते हैं। अब इसमें किस किस तरह के क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, कैसे वो आपको करने होते हैं मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हमारा एग्जाम्पल है कि एक बंदर बीस मीटर ऊंचे खंभे पर एक दिन में छः मीटर चढ़ता है, वह चार मीटर फिसल जाता है, तो बताओ वह कुल कितने दिन में ऊपर चढ़ जाएगा। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे भी गए हैं आपके जो कंपटीशन एग्जाम वगैरह होता है उसमें। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको करने हो केवल एक चीज़ याद रखिएगा कि सबसे पहले तो आपके पास जो भी आपकी हाइट टोटल दी गई है वो लेनी है आपको, माइनस करना है इसमें जो भी आपकी क्लाइंब है, यानी कि एक दिन में वो कितना चढ़ रहा है या कितना वो काम करता है वो सब आपको लेना है क्लाइंब में, यानी कि एक दिन की आपकी जो चढ़ाई होगी वो आपकी आएगी क्लाइंब में, ठीक है। अपॉन आपको करना है एन। एन क्या है दोस्तों, एन का मतलब है कि जितना तो वो चढ़ रहा है, ठीक है, और फिर जितना वो फिसल जाता है उसके बीच का जो भी अंतर होगा वो आपको डिफाइन करना है एन से, ठीक है, और प्लस करना है आपको एक। ओके, अब आपको हम क्वेश्चन सॉल्व करके बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपकी हाइट क्या दी हुई है, टोटल हाइट है दोस्तों हमारे पास बीस मीटर, तो हमने लिख दिया बीस मीटर, ठीक है। माइनस करना है आपको क्लाइंब, एक दिन में कितना ऊपर चढ़ रहा है, एक दिन में चढ़ रहा है दोस्तों छह मीटर, तो हमने लिख दिया छह, और बटा में बटा में क्या करना है हमको एन, एन मतलब इन दोनों का डिफरेंस, जितना वो चढ़ रहा है जितना वो फिसल रहा है उसका डिफरेंस। तो दोस्तों छः छः मीटर तो वो चढ़ता है, चार मीटर वो फिसल जाता है, तो दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, दोनों का डिफरेंस आएगा दोस्तों दो, ठीक है, और प्लस में फिर आपको क्या करना है एक। अब इसको आप सोल्व कर लीजिए दोस्तों, बीस में से छह गए तो क्या बचा चौदह, चौदह में दो का भाग भाग हम देते हैं दोस्तों, इसका आंसर आएगा सात, और सात और यहाँ पे प्लस एक और करना है आपको, तो आपका जो आंसर आ जाएगा दोस्तों वो आ जाएगा आठ दिन में वो क्या होएगा कि सबसे ऊपर जो चोटी है वहां तक वो पहुंच जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन को सोल्व करना है। अब इसका एक एग्जाम्पल और है, देखिए क्या दिया हुआ इसमें कि एक लंगूर चालीस मीटर ऊंचे खंभे पर एक घंटे में दस मीटर चढ़ता है, वह चार मीटर फिसल जाता है, तो बताओ वह कुल कितने घंटे में ऊपर चढ़ जाएगा।
अब देखो लंगूर का तो काम ही होता है ऊपर चढ़ना फिर उतरना, ठीक है। अब उसको करना क्या है, आपको ये बताना है कि वो कुल कितने घंटे में ऊपर चढ़ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले तो आपकी टोटल हाइट कितनी है, टोटल हाइट आपको दी हुई दोस्तों यहाँ पे चालीस मीटर, सीधा मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, यहाँ पे दी हुई आपको चालीस मीटर माइनस एक दिन में वो यहाँ पे एक घंटे में वो कितने कितना चढ़ जाता है ऊपर, वो चढ़ता है दोस्तों दस मीटर, तो हम यहाँ कर देंगे माइनस दस, ये हमारी क्लाइंब। अब देखना है आपको डिफरेंस, डिफरेंस किसका, डिफरेंस आपको देखना है टोटल चढ़ता है और फिर टोटल फिसल जाता है कितना उसके बीच का। तो दोस्तों दस मीटर तो वो चढ़ रहा है और चार मीटर वो फिसल जाता है, बचा कितना छह मीटर, यानी कि छह मीटर वो टोटल चढ़ पाता है एक घंटे की बात की जाए तो, ठीक है। और फिर प्लस आपको क्या कर देना है एक। दोस्तों अब इसको आप सोल्व कर लीजिए, तो चालीस में से दस गए तो कितना बचा तीस, तीस में हमने छह का भाग दिया तो कितनी बार जाएगा पांच बार, छह पंजा तीस, पांच और फिर प्लस एक, प्लस एक क्योंकि आपको यहाँ पे एक जोड़ना है, तो दोस्तों ये आपका आ जाएगा छह घंटे। तो इस तरीके से आप ऐसे क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। अब इसके कुछ और एग्जांपल्स लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, किसी पार्टी में पंद्रह व्यक्ति थे जिन्होंने एक दूसरे से हाथ मिलाया, तो बताओ मिलाए गए हाथों की संख्या। दोस्तों इसका मतलब है कि पंद्रह व्यक्ति जो थे उन्होंने एक एक करके सबसे हाथ मिलाया, फिर दूसरे ने सबसे हाथ मिलाया, फिर तीसरे ने, इस तरह से वो सीरीज आपकी चलती रही। अब आपको बताना है कि टोटल हाथ जो मिले थे वो कितने थे। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको दिख जाए आपको एक्स्ट्रा माइंड नहीं लगाना है, केवल एक बात याद रखनी है कि जब भी ऐसे क्वेश्चन दिख जाए तो उस को आप n गुणा में n minus one से सोल्व कीजिए। अब आपको करना क्या है, सिंपल सी भाषा में आपको बता देती हूँ। जितनी संख्या आपको दी है उसमें से एक घटाइए और उसे गुणा कर दीजिए। तो देखिए पंद्रह और पंद्रह में से एक गया तो कितना बचेगा चौदह, तो यहाँ पे चौदह से पंद्रह को गुणा कर दीजिए तो दोस्तों ये आपका आ जाएगा दो सौ दस। तो आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों दो सौ दस। इस तरीके से आप इसको सोल्व कीजिए तो बहुत ही ईजिली इसको आप सोल्व कर पाएंगे। अब लेते हैं हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल। किसी कक्षा के कुछ छात्रों ने एक दूसरे से कुल छह सौ बार हाथ मिलाए, तो बताओ कक्षा में कुल कितने छात्र थे। अब ये भी दोस्तों यहाँ पे यदि आप इसको x से सॉल्व करना चाहेंगे तो आप कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि इसमें वैल्यू पुट हो ही नहीं सकती। तो फिर आपको करना क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों वो मेंटल एबिलिटी वाले होते हैं। इसमें आप मैथ की कोई ट्रिक नहीं लगा सकते, आपको केवल अपने माइंड से सोचना होगा कि इसमें हम क्या करें कि इसका आंसर हम डिफाइन कर सकें। तो दोस्तों करना क्या होगा, जब भी ऐसा क्वेश्चन दिख जाए आपको केवल इस बात को देखना है कि आप इस संख्या में, यानी कि जो संख्या आपको यहाँ दी गई है उस संख्या में क्या जोड़ें कि ये एक संख्या पूर्ण वर्ग बन जाए।
पूर्ण वर्ग का मतलब है कि एक स्क्वायर रूट होना चाहिए ये। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आप छह सौ है और छह सौ से आप आगे वाली संख्या देखिए जो स्क्वायर में आती हो स्क्वायर रूट में, तो दोस्तों वो संख्या होती है छह सौ पच्चीस। छह सौ पच्चीस, छह सौ कितना कम है पच्चीस, तो ठीक है, तो हम इसको जोड़ेंगे पच्चीस इसमें तो कितना हो जाएगा छह सौ पच्चीस। इसका मतलब दोस्तों वो संख्या आपकी आ जाएगी पच्चीस, यानी कि आपके जो कुल छात्र थे उस कक्षा में दोस्तों वो थे पच्चीस। इस तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हैं बड़े ही आराम से। अब लेते हैं हमारे नेक्स्ट एग्जाम्पल। दोस्तों ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए आपको क्या दिया हुआ है, ग्यारह बार गोली छोड़ने में एक बंदूक को साठ सेकंड का समय लगता है, तो बताओ आठ बार गोली चलाने में लगने वाला समय। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं अपने आप में एक लाइन को समाये हुए होते हैं, लेकिन हम उसको देख नहीं पाते जब तक कि हम अपने मेंटल एबिलिटी को यूज इसमें नहीं करते हैं। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या बात दी हुई है कि यहाँ पे ग्यारह बार गोली चल रही है तो उसमें आपको टाइम जो लग रहा है दोस्तों वो लग रहा है साठ सेकेंड का, ठीक है। लेकिन यदि आप इस बात को सोचें कि पहली जो गोली चलेगी उसके बाद से तो आपका टाइम स्टार्ट होगा काउंट होना, तो फिर आपको पहली गोली का समय तो आपको लेना ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब है दोस्तों दस सेकंड में एक गोली दस सॉरी दस बार गोली चलाने में जो बंदूक है उसको साठ सेकंड का समय लगता है। अब आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि आठ बार गोली चलाने में लगने वाला समय। तो इस तरीके से आपको यहाँ भी करना होगा, आठ बार का आपको कहा गया है लेकिन आपको काउंट कितनी बार का करना है, सात बार का, क्योंकि पहली गोली चलने में लगने वाला समय इसमें काउंट नहीं होने वाला है, क्योंकि उसमें समय लगेगा ही नहीं, उसके बाद से जो टाइम है वो आपको काउंट होना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो आपको जब सात का आप निकालना है तो आप इजीली निकाल सकते हैं। जब साठ सेकंड में चल रही हैं आपकी दस गोलियां, तो सात गोली कितनी बार में चलेंगी, कितने सेकंड में चलेंगी दोस्तों, ये आपका आ जाएगा छह सत्तर बयालीस, यानी कि बयालीस सेकंड में आप आठ बार गोली चलाने चला सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको ये जो क्वेश्चन को सोल्व करना है। अब देखिए इसमें एक लास्ट एग्जाम्पल मैंने लिया है। तो दोस्तों ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए आपको क्या दिया हुआ है, एक चिड़ियाघर में कुछ खरगोश व कुछ कबूतर है, यदि सिरों की संख्या सौ है व पैरों की संख्या दो सौ नब्बे है तो खरगोश कितने हैं। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको दे, आपको केवल एक ट्रिक याद रखनी है इसमें, तो इजीली आप इसको सोल्व कर सकते हैं। ट्रिक क्या होगी दोस्तों, वो आपको याद रखना है कि पैरों की संख्या में आपको भाग देना है दो का, ठीक है, और माइनस कर देनी है आपको सिरों की संख्या, यानी सिर यानी कि आपके जो हेड है वो आपको दिए हुए हैं उनकी संख्या आपको यहाँ पे माइनस कर देनी है, ठीक है। और जब भी ऐसे क्वेश्चन आपके पास दिए होंगे, सबसे पहले टर्म्स तो आपकी ये है कि यहाँ पे एक जो होगा वो आपका चार पैरों वाला होगा और जो दूसरा होगा वो आपका दो पैरों वाला होगा। अब यहाँ पे कुछ भी दे सकता है, वो खरगोश की जगह शेर दे सकता है या चार चार पैरों वाला कुछ और जानवर दे सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे दो पैरों वालों की जगह इंसान भी दे सकते हैं, और हो सकता है और दो पैरों वाला और कुछ भी यहाँ पे आपको दे दे, ठीक है। आपको केवल याद रखना है कि पैरों की संख्या बटा में दो और सिरों की संख्या। और दूसरी कंडीशन इसमें यह है दोस्तों कि ये आपका जो आंसर आएगा इस फॉर्मूले से दोस्तों वो हमेशा चार पैरों वाले का ही आएगा, ठीक है। अब यदि आपको दो पैरों वालों का निकालना है तो आप सिरों की संख्या में से घटा के उसको इजीली निकाल सकते हैं। फिलहाल आपसे पूछा कि इसका है खरगोश, खरगोश का क्या होता है, चार पैर ही होते हैं, तो अभी तो हम इसका आंसर निकाल लेते हैं। देखिए पैरों की संख्या आपको कितनी दी है दोस्तों, पैरों की संख्या हमें दी है दो सौ नब्बे बटा में दो और माइनस सिरों की संख्या, सिर कितने हमारे पास हंड्रेड, तो हमने यहाँ कर दिया माइनस हंड्रेड। अब इसको हम सोल्व कर लेंगे तो दो सौ नब्बे में दो सौ का भाग, दो का भाग दिया दोस्तों, ये आपका आएगा एक सौ पैंतालीस और माइनस हमें करना है सौ, बचेगा क्या हमारे पास पैंतालीस, यानी कि खरगोश कितने दोस्तों यहाँ पे खरगोश है आपके पास पैंतालीस। लेकिन यदि दो पैरों वाले की पूछते तो हम क्या करते, हम सिरों की संख्या में से इसको माइनस कर देते तो हमारा दो पैरों वाला का आंसर भी आ जाता। तो इस तरीके से आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइए ताकि जो एजुकेशन से रिलेटेड जो भी वीडियो मैं पोस्ट करूँगी उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और दोस्तों आपको कोई सुझाव है या कोई आपका कोई ऐसा सवाल है जो मुझसे आप पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट भी करिए। तो दोस्तों मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।